लोग पुछते कि भी आप फेस्बुक से पैसा कैसे कमाएं आज के वीडियो में आपको यही तो समझाने बाला हूँ कि फेस्बुक आपको पैसे कब देगा कैसे आप फेस्बुक से पैसा कमा सकते हैं कौन-कौन सी ऐसी चीजे हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ेंगी मतलब पूरी चीज आपको step by step आज के वीडियो में समझाने बाला हूँ आपको करना इतना है कि चैनल पर नए है तो subscribe कर लेना और वीडियो को कर दो like क्योंकि भई काफी मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए RS Tomer काम कर रहा है यह समझ लो ठीक है तो चलिए सबसे पहले आपको कैसे करना है क्या करना है वो आप यहां mobile की screen पर समझ गे सबसे पहले आपको facebook page open कर लेना है अपना यह मेरा facebook page है RS Tomer करके 32 follower है और यह मेरा page है ठीक है अब आपको point समझना पड़ेगा क्योंकि भई यह आपको पता होना चाहिए कि facebook आपको पैसे कब देगा इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है आपको यहां जो three dot का option दिख रहा है यहां जाना है यहां पर जाओगे तो यहां पर आपको एक option मिलेगा page status का मतलब page का आपका status कैसा है तो यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर blue tick दिखा रहा है यहाँ पर no violation to show मतलब आपके page पर कोई violation नहीं है कोई भी problem आपके page पर है यह नहीं ठीक है तो यहाँ पर आप समझ सकते कि आपके page पर कोई problem नहीं है मतलब हमारा page सही है दूसरा point यहाँ पर लेखा है page is recommendable यहाँ पर आपको click करना है और देखना है कि आपका page recommendation में वीडियो पहुचाएगा कि नहीं पहुचाएगा ठीक है वो चीज आपको यहाँ से पता चलेगी अगर page recommendation लेखा है यहाँ पर इस तरीके से आपको देखे recommendable तो आप समझ लो कि आ वीडियो वाइरल होते हैं वो recommendation से ही चलते हैं लोग recommend करते हैं ऐसे लोगों के पास वीडियो जाता स्क्रॉल करते हैं recommendation में लोगों को आपका वीडियो देख जाएगा ठीक है तो यह सारी चीजे है page status आप देख लो बिलकुल आपका यहाँ पर green take होना चाहिए page has no issue तो page पर बिलकुल एकदम green take होना चाहिए उसके अलावा आपका recommendation सही होना चाहिए तभी video viral होगा page पर आपको नीचे आना है गौर से समझेगा मेरी बात को scroll करते हुए नीचे आना है और आपको जाना है monetization में जैसी आप monetization में जाओगे तो यहाँ पर आपको काफी tool मिलेंगे जिनक यहाँ पर क्या लेखा है देखिए you have shared at least five eligible video in the last 30 days मतलब 30 दिन के भीतर last के जो 30 दिन होते हैं उसमें आपके channel पर आपको 5 video share करने है long video long video समझते हूं बहुत से लोग short डालते हैं लेकिन मैं आपको बता दू long video आपको डालने पड़ेंगे इसके अलावा आपको बता रहा है यू eligible videos including on demand live मतलब 60,000 की जो minute का जो time है वो आपका दो महीने का होता है मतलब last के 60 दिन के अंदर आपके page पर 60,000 minute का watch time होना चाहिए मतलब 60,000 minute का watch time आप समझ सकते watch time होता है जो criteria वो 60,000 minute का होना चाहिए last के 60 days में 60 दिन में ठीक है उसके अलावा आपके page पर 5000 follower होना चाहिए अब आप समझेए 5000 follower आपके पास होने चाहिए और 60,000 minute का आपका watch time होना चाहिए और 5 वीडियो आपके page पर होनी चाहिए last के 30 दिन में ठीक है और watch time है वो 60 दिन में होना चाहिए और follower तो आपके जब हो जब हो जब हो जाए एक साल में भी हो जाए तब भी चलेगा लेकिन एक condition बनती है बहुत सारे लोगों का क्या होता है 15 दिन में 20 दिन में 5 दिन में 10 दिन में ही उनका जो criteria है वो complete हो जाता है फिर वो दिमाग खराब हो जाता है उनका क्यार हमारा channel जो है वो monetize नहीं हो रहा तो उनका जो page है वो monetize क्यों नहीं होता है पता है एक rule है Facebook का जैसे मा जो कि हमारा page monetize हो जाए तो तुरंत नहीं होगा Facebook की एक policy है जिसमें सारी एक महीने पुराना page होना चाहिए आपका जो page है वो एक महीना हो जाएगा उसके बाद आपको monetization का जो setup करने का option आते हैं वो तब ही आप कर पाएंगे जब आपका page एक महीने पुराना होगा ठीक है कुछ लोगों को परिशानी आती है अभी मेरा एक मित्र है उसको परिशानी आई थी उसमें 25 दिन में criteria complete कर लिया उसके बाद उसका page monetize नहीं हो रहा था क्योंकि फेस्बुक की यही policy है कि एक महीने पुराना page होना चाहिए जब आपका page एक महीने पुराना होगा आपका criteria complete ह होगा तो आपका page आसानी से monetize हो जाएगा और हां duplicate content के चक्कर में कम पढ़ना हलांकि monetize हो भी जाता है बहुत बार ऐसा भी हो जाता है कि उसके पैसे फस जाते है तो जितना हो सके original content बनाईए बाकी महनत करते रही है काम करते रही है हमारी तरब से आपका पूरा support किया करते हैं